नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों आज हम जानेंगे Mercy Area और Under Carriage के बारे में कि Mercy Area क्या होता है और Under Carriage क्या होता है और इनकी आवश्यकता क्यों पड़ती है, इसी के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले चैनल पर नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले आता है Mercy Area कि Mercy Area किसे कहा जाता है और क्यों आवश्यक है। Mercy Area जब किसी जहाज का टायर या चक्का बाहर की तरफ निकलना बंद कर देता है तो उस दौरान उस जहाज को पेट के बल नीचे हवाई अड्डे के एक विशेष क्षेत्र के ऊपर उतारा जाता है, जिस क्षेत्र को पानी, मिट्टी, घास फूस व मुलायम पदार्थों के माध्यम से तैयार किया जाता है। तो उस क्षेत्र को ही, उस जगह को ही किसके नाम से, Mercy Area के नाम से जाना जाता है, ताकि किसी भी प्रकार की जो दुर्घटना है वो ना हो। इसी कारण से इस Mercy Area क्षेत्र को हवाई अड्डे क्षेत्र के ऊपर तैयार किया जाता है, बनाया जाता है। पहले इसकी डेफिनेशन लिखेंगे, फिर उसके बाद में डिस्कस करते हैं। जब हवाई जहाज का, हवाई जहाज का टायर बाहर की तरफ, बाहर की तरफ निकलना बंद कर देता है, बंद कर देता है, निकलना या काम करना बंद कर देता है, तो हवाई जहाज को, हवाई जहाज को पेट के बल, पेट के बल हवाई अड्डे के एक विशेष क्षेत्र के ऊपर, एक विशेष क्षेत्र पर हवाई जहाज को उतारा जाता है, हवाई जहाज को उतारा जाता है। जो कि हवाई अड्डे क्षेत्र में ही मनाया जाता है, हवाई अड्डे क्षेत्र में बनाया जाता है, जिसको तैयार करने के लिए तैयार करने के लिए पानी, मिट्टी, घास व मुलायम पदार्थों का प्रयोग किया जाता है। मुलायम पदार्थों का प्रयोग किया जाता है। उस क्षेत्र को ही Mercy Area के नाम से जाना जाता है। उस क्षेत्र को ही मर्सी क्षेत्र या Mercy Area के नाम से जाना जाता है। जब किसी भी जहाज का टायर जो है वो काम करना बंद कर देता है या निकलना बंद कर देता है, तो उस दौरान उड़ते हुए जहाज को हवाई अड्डे क्षेत्र पे पेट के बल उतारा जाता है, जिसको एक विशेष प्रकार का क्षेत्र बनाया जाता है हवाई अड्डे क्षेत्र में, उसके ऊपर उसको उतारते हैं, जो कि किसके माध्यम से, पानी, मिट्टी, घास फूस व मुलायम पदार्थों के माध्यम से उसको तैयार करते हैं। क्यों? क्योंकि पानी और जो मिट्टी है, पानी जो मिट्टी जो है उसके माध्यम से उस क्षेत्र के अंदर एक जो है कि चिकनाहट बन जाती है, यानी फिसलना शुरू हो जाता है। तो इसी कारण से जब वो प्लेन को नीचे पेट के बल उतारा जाता है तो उतरने के बाद वो तुरंत क्या हो जाएगा, फिसलना शुरू हो जाएगा। और ये जो घास है वो उसको फिसलने से फिर आगे की तरफ रोकने का काम करता है और फिर बनाया जाता है मुलायम पदार्थों के माध्यम से। तो इसी कारण से ये जो क्षेत्र बनाया गया, इससे किसी भी प्रकार की प्लेन के अंदर दुर्घटना नहीं होती। इसी कारण से इस क्षेत्र को पानी, मिट्टी, घास व मुलायम पदार्थों के माध्यम से तैयार किया जाता है। तो इस क्षेत्र को ही, इस जगह को ही, इस एरिया को ही किसके नाम से, Mercy Area के नाम से जाना जाता है। तो यह था Mercy Area और क्यों आवश्यक है, शायद अच्छे तरीके से पता लग गया होगा। दूसरा जो पॉइंट आता है, Under carriage, कि अंडर कैरिज किसे कहते हैं? अंडर कैरिज कहा जाता है जो हवाई जहाज का नीचे का जो हिस्सा होता है, यानी जो टायरों का जो हिस्सा होता है, जो कि हवाई जहाज को उतरने और चढ़ने में सहायता करता है, उस क्षेत्र को ही, उस हिस्से को ही किसके नाम से? अंडर कैरिज के नाम से जाना जाता है। यानी आगे और पीछे का जो टायरों का जो पार्ट है, जो हिस्सा है, उस क्षेत्र को किसके नाम से? अंडर कैरिज के नाम से जाना जाता है, जो कि जहाज को उतरने में सहायता और चढ़ने में सहायता करता है। ठीक है, तो यह है अंडर कैरिज। और दूसरा था अपना जो Mercy Area है वो। तो अच्छे तरीके से इसके बारे में हमने बात की। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक आती रहेगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।